भाई लोक कैसे हो तो ये है A2Y Moto Facts और आज का टॉपिक है Apache RTR 164B तो यहाँ पर जो भी कुश्चन है Apache RTR 164B के पिछले वीक के वो सारे कुश्चन को मैं एंसर करूँगा तो आपे complete वीडियो देखो ताकि आपके जो भी डाउट हो Apache 164B से रिगार्डिंग वो सारे क्लियर हो 50 तो ये दोनों बाइक से रिलेटर जो भी आपके कुश्चन हो तो आप इसके कमेंट बॉक्स में पूछो तो फिर नेक्स्ट वीक का जो A2Y Moto Facts का वीडियो होगा उसमें एंसर कर दूँगा ठीक है तो अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो ओके तो यहाँ पे लेते हैं सबस 60W का बल्ब लगा सकते हैं H4 वाला जिससे इसकी लाइट में इंप्रूमेंट हो जाए तो गौरब भाई देखो ऐसा है कि यह चीज मैं आपको रिक्मेंट नहीं करूँगा जो आपकी बाइक में हेडलाइट लगी हुई है उसी वाट का आप सर्च करो और बागी इसके बा है कि मैंने देखा बहुत साई लोग ज्यादा वाट की यूज करते हैं जितना बाइक करती है उससे ज्यादा तो बठा आप एक बार काम करूँगा सर्विस सेंटर में इसके बारे में इसके बारे में कंसर्ट करो कि अब लेते हैं नेक्स क्वेश्चिन यह है माजीद खान क 164B Hornet में से कौन सा बैस्ट है टाफ कुस्चन देखो दोने बाइक बैस्ट है मैं यहां पर नहीं बोलूँगा तो एक आइडिया देता हूं आपको तो यहां पर पर पावर और टॉर्क को देखोगे तो 164B बैस्ट है लेकिन यहीं पर आप ABS ब्रेकिंग और लुक्स को दे अपाचे आटीर 164B और FG25 वर्जन 2 दोनों में से कौन सा सिटी राइट के लिए बैस्ट है तो भाई यह दोनों ही बाइक सिटी राइट के लिए बैस्ट है मतलब ऐसा है कि सिटी के लिए आप दोनों बाइक ले सकते हो यह फिर आपको डिसाइड करने पड़ेगा आप द आटीर 160 में ज्यादा पावर है या आटीर 164B में है और एवरेज कितना है आटीर 164B का तो विशाल भाई आटीर 164B में पावर ज्यादा है आटीर 164B में आपको 16.something का पावर मिलता है यहां पे आपको लिखा हो मिल जाए कि exact पावर और अगर एवरेज की बात करें तो आ 45 प्लस तो आराम से निकाल सकते हो अगर सही से राइट करोगे तो यह जी आपको ध्यान रखना है नेक्स्ट कॉस्चन है अविनास का भाई जिकसर वर्सस 164B लुक्स पीकप स्मूथ इंजन पावर मालेज बिल्ड लोकालिटी ओके तो देखो दोनों ही बाइक अगर देख रखते हो बांकि अगर इसके अलाब आपको दूसरी बाइक चीजी इन दोनों में तो आर्टीर 164 वी ले सकते हो अब कंपेर करते हैं लुक्स को लुक्स में अगर परसनली देखे तो मुझे जिकसर पसंद है तो बट लुक सब्जेक्टिव पोर्सन है आप देख लोग क्य प्लाफ अज्यादा है जिकसर के कंपेरिजन में अगर मलेज की बात करें तो माइलेज दोनों का जो फीगर होगा वो सेम होगा तो इएक्जेक्ट माइलज में आपको नहीं बता सकता दोनों ही बाइक का बट दोनों में ही आपको 40-40-45-50 के बीच में आराम से मिल जाएगा अब अगर बात करें build quality की तो build quality दोनों ही बैक की better है मतलब build quality की मामले में ये दोनों ही बैक आपको निराशनी करेंगी next question है देवासी सदास का भाई पाचे रटीर 164 वी में short rider ride कर सकते हैं क्या और city में ride के लिए अच्छा है क्या तो बिल्कुल आप short rider ride कर सकते हो और एक चीज में इसके बारे में ये बोलना चाहूंगा कि आप लोग पूछते हो कि short rider ride कर सकते हैं कि नहीं तो ये चीज आप test ride लेकर ride कर लिया करो ठीक है तो ये चीज आप जाके थोड़ा सा आपको time लगेगा आप जो bike आपको खरीदने ही रहा करें आप उसकी test ride लेकर देख लो क्योंकि मुझे बता पाना मुश्कुल हो जाता है कि कितने short और मतलब समझे रहे हो ना वो चीज मैं नहीं बता सकता कि आप क्या पता कोई की होता है कि short rider है फिर भी अच्छे तरीके से bike ride कर सकता है तो यह चीज आप एक बाड़ try कर लिया करो बढ़ हाँ seat height उतनी जादा नहीं है rtr 164 भी कि तो आप ride कर सकते हो next question है technical माधाओ का Apache rtr 164 भी कितने की है तो भाई इसमें तीन वेरियंट आपको देखने को मिलते हैं इसमें आपको एक पहला वेरियंट है हाँ लेकिन अभी आपको इसमें ABS नहीं मिलता है और ABS 2019 से तो दे नहीं पड़े का बटा भी नहीं है तो इसकी प्राइज तीन सेग्मेंट तो इसकी प्राइज वेरियंट है इसका जो इसकी प्राइज है उसकी प्राइज है एक शोरूम 86,000 और जो टॉप वेरियंट है जीत मुखरजी का अपाचे 164 भी लॉंग राइट के लिए अच्छा होगा 500 किलोमेटर के राइट के लिए तो भाई अगर मेरे हिसाब से बोले तो अपाचे आट्यर 164 भी 500 किलोमेटर तक कि अगर आपको राइट करना हो तो आप बिल्कुल कर सकते हो क्योंकि पावर में भी कमी नहीं है आपको 16 PS की पावर मिलती है तो पावर भी अच्छी है और हाँ थोड़ी से सीट हाइट आप देख लो राइडिंग पॉस्चर आपके साफ से देख लो बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप 500 क्लिमेटर की राइट आप करने का प्लैन कर रहे हो तो आप क कर सकते हो मुझे लगता कि आपको दिक्कत होनी चाहिए एसके व्लॉक्स का ब्रो हॉर्णेट 160 और अपाची आटीर 164 में कौन सा कलर बेस्ट है किस कलर में बाइक ज्यादा स्पोड़ी दिखती है तो भाई ये कलर सरेक्सन जो है वह आपको दूसरा पसंदा सकता है मुझे दूसरा बट मैं अपना बताता हूं मुझे जो हॉर्णेट में ग्रीन वाला जो है इस्पेसल एडिसन जिसका मैंने रिव्यू किया है वह वाला कलर मुझे अच्छा लगता है और अपाची आटीर 164 वी में मुझे ब्लू वाला कलर ज्यादा अच्छा लगता है बाकि दोनों बाइक में कौन सी लेनी चाहिए मैं हिल में राइट करने के लिए बाइक लेना चाहता हूं तो ब्लीज एंसर माइक कुश्चन तो भाई इन दोनों बाइक को मैं एक कंपेर कर चुका हूं उसकी लिंक आपको पहले आई बटन में मिल दाएगी तो यह वीडियो को आ पर सारी डिटेल बताई गई है क्योंकि अगर मैं इस वीडियो में सारी डिटेल बताऊंगा तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चन है साहिल का भाई आटीर वन सिक्टी फोर वी और एनस वन सिक्स्टी कौन सा अच्छा है सिटी कंडिशन के लि थोड़ सा आटीर वन सिक्स्टी मेरे लिए सही लगती है मतलब मैंने आपको बताया सा ना कमपेरिजन में ठीक है राइडिंग पॉस्च्ट्र मुझे अच्छी लगती है और थोड़ी से न्यू भी लगती है आटीर वन सिक्टी फोर भी और परफॉमेंस भी एनस के कमपेर हलाकि cruiser option है आपके पास Avenger का भी option है बट अगर sports category में चाहिए naked में चाहिए तो यह दोनों भाइक का अच्छा option है क्योंकि यह दोनों भाइक की जो power है वो अच्छी है 164B की पावर अच्छी है नस की पावर अच्छी है आपके काम करो दोनों भाइक की test line ले लो मुझे ऐसा लगता कि अगर आपके height थोड़ी से ज्यादा होगी तो आप NS में ज्यादा comfortable होगे और अगर थोड़ी से height आपकी कम होगी तो फिर RTR 164B आपके लिए ज्यादा better होगी seat की बात करें तो RTR 164B की जो seat है NS के comparison में थोड़ी से ज्यादा अच्छी है ओके तो यह interesting question यह आप धान से सुनना यह question है आमेर मौमीन का भाई RTR 164B में FI variant लेना सही रहेगा या फिर carburetor variant लेना सही रहेगा इसमें से vibration किसमें काम है तो यह आया मुद्दे का question तो भाई द out होता है कि भाई कौन सी लिया जाए तो एक simple बात बोलूं तो FI वाला जो variant है वो better है carburetor की comparison में और बांकि FI carburetor क्या है आपको नहीं पता उसके पर ने video बनाई है आप चैनल को विजिट करो FI versus carburetor फर्च करना last में लिख देना यह टूब आई तो आपको मिल दाएगा त रखें तो जो carburetor का dual disc है ना उसके comparison में FI वाले variant का मालिज थोड़ा से better होगा ठीक है और बांकि FI system new है थोड़ा से advance है अच्छे तरीके से work करता है performance थोड़ी से better मिलती है carburetor comparison में ठीक है तो मुझे लगता कि FI better होगा आप FI लेने के try करो बांकि अगर आपको बांकि आ अच्छा है कौन से लेना चाहिए प्लेजन से तो बाई इन दोनों बाई एक में अगर मुझे option दिया जाए तो मैं अपाची आर्टी और शेक्टी फॉर वी को पिक करूंगा यह कुश्चन है अनुच सिंग का अपाची वन सिस्टी फॉर वी में ABS कब आएगा तो अनुच इसा है कि अब ABS का टाइम चल रहा है मतलब अब ABS आने वाला ही है सभी bikes में 2019 में आने वाला है तो कब आ जाए अभी कुछ कह नहीं सकते क्या पता आपको next month से देखने को मिल जाए जैसे आप देख रहो ना बजाज में 220 में भी आने वाला है तो ऐसे ही सभी bikes में 2019 मार्च और तो इस वीडियो के थ्रू या इस सेरीज के थ्रू मैं आप लोगों के question को answer कर बाता हूँ तब आस मिलता नेक्स वीडियो पे see you soon